Personal Loan क्या है? आपकी जरूरतों को पूर्ण करने में Personal Loan बेहद मददगार साबित हो सकता है। Personal Loan Kaise Le? Personal Loan क्या है? Personal Loan कैसे मिलेगा? Personal Loan को क्यों चुने? आइए जानते हैं कैसे आपको आसानी से Personal Loan मिल सकता है। Loan Kaise Le? इस सवाल का बहुत ही आसान जवाब है कि आप किसी भी बैंक एवं फाइनेंशियल संस्था से लोन ले सकते हैं। किसी भी बैंक या फाइनेंशियल संस्था जो कि कई प्रकार के लोन देती है से लिया गया व्यक्तिगत ऋण Personal Loan होता है। इस तरह के लोन के लिए कोई खास कारण नहीं होता है, आप अपने निजी जीवन के किसी भी अन्य प्रकार के लोन में नहीं होता है। ये पूरी तरह से लोन लेने वाले पर निर्भर है कि वो इसका इस्तेमाल कैसे करेगा। जैसे मान लीजिए आपके घर में कोई मेडिकल इमरजेंसी आ जाए तब आप तुरंत ये लोन ले सकते हैं, या आपको अपना कोई शौक पूरा करना है लेकिन आप उसके लिए ज़्यादा जटिल कागजी कार्यवाही से नहीं गुजरना चाहते तो आप Personal Loan लेकर अपना सपना पूरा कर सके हैं। इस काम में आपका सबसे ज़्यादा साथ दे सकता है पेशेंस। पेशेंस अपने कस्टमर्स को बिना किसी शर्त के एक लाख तक का लोन आसानी से देता है। इतना ही नहीं, Personal Loan के और भी कई फायदे हैं। पहली बार लोन लेने वालों के लिए ये बेहद सरल है क्योंकि लोन के बदले में उन्हें किसी भी प्रकार की शर्त पूरी नहीं करनी होती। आप सुविधा अनुसार छोटी किश्तों में लोन चुका सकते हैं और इस तरह के Personal Loan की ईएमआई भी फिक्स रहती है, जिससे आप पर एक ही बार में सारा पैसा चुकाने का बोझ नहीं रहता। आप आसान किश्तों में अपना काम भी पूरा कर सकते हैं और लोन चुका भी सकते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि आसान तरीके से आपको Personal Loan कैसे मिलेगा और इसके किसी अन्य प्रकार के लोन से अलग क्या फायदे हैं। Personal Loan लेने के लिए क्या करना पड़ेगा? Personal Loan Kaise Le? Personal Loan आपकी आकस्मिक जरूरतों की पूर्ति करता है, लेकिन कई बार आपके पास इस सवाल का जवाब नहीं होता है कि लोन कैसे लें। Personal Loan की प्रक्रिया के बारे में बात करने से पहले आपको बता दें कि किन परिस्थितियों में यह आपके लिए मददगार साबित हो सकता है। मान लीजिए घर में शादी है या नया घर बन रहा है या किसी प्रकार की मेडिकल इमरजेंसी है, ऐसे में Personal Loan एक बेहतर और आसान विकल्प है जिसे चुनकर आप किसी भी समय अपनी दिक्कतों से निजात पा सकते हैं। आप Personal Loan का इस्तेमाल अपनी कोई भी ज़रूरत पूरी करने के लिए कर सकते हैं, इसलिए यह अन्य प्रकार के लोन से बेहतर है। चलिए अब आपको बताते कि Personal Loan कैसे लें। इन चार चरणों में पाएं एक लाख रुपए तक का Personal Loan. अपनी ज़रूरत का निर्धारण करें। अगर आपके मन में यह सवाल उठ रहा है कि लोन लेने के लिए क्या करना होगा, तो आपको इसके लिए सबसे पहले अपनी ज़रूरतों का निर्धारण करना होगा। अपनी ज़रूरत पहचानें और देखें आपको कितना लोन चाहिए। उदाहरण के तौर पर आपका घर बन रहा है और आपको एक लाख रुपए की तत्काल ज़रूरत है, या फिर आप अपनी पहली कार लेने वाले हैं जिसके लिए आपको एक लाख तक रुपए की ज़रूरत है और रिश्तेदारों में से कोई देने वाला नहीं है, तो आप जल्दी से लोन ले सकते हैं।
ध्यान रहे, लोन उतना ही ले जिसे आप आसानी से चुका सके, क्योंकि लोन की राशि पर आपको ब्याज भी देना होता है। अगर लोन राशि की बात करें तो आपकी मासिक आय के अनुसार यानी आप हर महीने कितना कमा लेते हैं, इस आधार पर आपको पेसेंस फाइव थाउजेंड से लेकर एक लाख तक का लोन ऑफर करता है। जानिए क्या आप लोन लेने के पात्र हैं। एलिजिबिलिटी: एक बार लोन की राशि निर्धारित करने के बाद अपनी पात्रता चेक करें। पर्सनल लोन ऐप के इस्तेमाल से आप अपनी आय के आधार पर खुद से ये पता लगा सकते हैं कि आपको कितने तक का लोन मिल सकता है। आपकी आय पर ही यह सब निर्भर होता है कि आपको बैंक या कोई भी फाइनेंस एजेंसी कितना लोन दे सकती है। जितनी बढ़िया आपकी आय होगी उतना ही ज़्यादा लोन आपको मिल सकेगा। अब आपके पास आय के दो साधन हैं, एक तो आप किसी रोजगार मतलब की नौकरी में हैं और वहां से आपको आय होती है, और दूसरा आपका अपना बिजनेस हो जिससे आपके पास हर महीने एक निश्चित राशि आती हो। अब अगर आप नौकरी में हैं तो आपकी न्यूनतम आय अठारह हजार और बिजनेस करने वालों के लिए हर महीने कम से कम से पंद्रह हजार आय होनी चाहिए, तब आप पेसेंस से लोन ले सकते हैं। आपकी सैलरी देखते हुए पेसेंस ये तय करेगा कि आपको कितने तक लोन दिया जा सकता है। अपने पर्सनल लोन को चुकाने की करें प्लानिंग। पेसेंस से मिलने वाली सुविधाओं का इस्तेमाल करते हुए आप अपने अनुसार एमई की रकम का चुनाव कर सकते हैं और अपनी मासिक आय के अनुसार उसका भुगतान अपनी सुविधा को ध्यान में रखते हुए कर सकते हैं। ये फीचर हर फाइनेंस कंपनी या बैंक नहीं देती है, जिस आधार पर यह कहा जा सकता है कि पेसेंस खास है। एमई का चुनाव करते समय इस बात का खास ख्याल रखें कि भुगतान की रकम इतनी ही तय करें जिससे आपकी जेब और सेहत दोनों पर असर न हो। पर्सनल लोन के लिए करें अप्लाई। पेसेंस ऐप की मदद से फोन से ही सभी डॉक्यूमेंट्स जमा करें और सीधा खाते में पैसे पाएं। इसके लिए आपको ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स की भी आवश्यकता नहीं है। आपको बस आपके एक ID proof PAN card, Aadhaar card, address proof, rent agreement, Aadhaar card, income proof, bank statement और एक फोटो की जरूरत पड़ेगी। एक बार डॉक्यूमेंट पूरे होने के बाद कुछ घंटों में पेसेंस उन्हें जांच कर आपका लोन अप्रूव कर देगा और आपको आपकी पसंद के खाते में कुछ दिनों में लोन मिल जाएगा। एमई भी इसी खाते से आपकी सुविधा अनुसार लिया जाएगा। एक लाख रुपए तक का पर्सनल लोन लेने के पांच कारण। पर्सनल लोन कई मायनों में कन्वेंशनल लोन से अलग है, जिस कारण ये बेहतर है और ज़रूरत के समय मददगार साबित होता है। ये पूरी तरह से मुख्य सिद्धांतों पर निर्भर करते हैं और पर्सनल लोन के लिए नहीं दूसरे लोन के बराबर डॉक्यूमेंट्स चाहिए। कम ब्याज दर, जल्द अप्रूवल और छोटी एमई की वजह से पर्सनल लोन सबसे बेहतर है। पर्सनल लोन ज़रूरत के समय सबसे ज़्यादा कारगर साबित हुए हैं। आइए जानते हैं पर्सनल लोन के कुछ और फायदे। एक, कहीं भी करें इस्तेमाल। पर्सनल लोन लेने के पीछे आपका कोई भी कारण हो, इससे बैंक या लोन देने वाले का कोई संबंध नहीं। ये लोन आप जैसे चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक सबसे खास बात होती है इस लोन की। इसमें आप अपने किसी भी निजी कारण से लोन ले सकते हैं और बैंक या फाइनेंस कंपनी को इससे कोई भी मतलब नहीं होगा।
दूसरी कंपनियों को अगर छोड़ भी दें और अगर हम सिर्फ पेशेंस की ही बात करें तो पेशेंस आपके लोन लेने के कारण में बिल्कुल भी हस्तक्षेप नहीं करता। आप अपनी किसी भी ज़रूरत के लिए लोन ले सकते हैं, इससे पेशेंस को कोई भी मतलब नहीं रहेगा। दो, किसी भी गारंटी की कोई ज़रूरत नहीं। अक्सर लोन लेने के लिए एक गारंटी की और किसी कीमती चीज़ की ज़रूरत होती है जिसे आप गारंटी के तौर पर फाइनेंस एजेंसी के पास जमा करते हैं ताकि कल को किसी भी कारण से अगर आप लोन नहीं चुका पाते हैं तो वो फाइनेंस एजेंसी आपकी उस वस्तु की नीलामी करती है और अपनी कीमत वसूल लेती है। लेकिन Personal Loan लेते समय आपको कोई गारंटी या गारंटी की ज़रूरत नहीं होती है। आपको अगर पेशेंस से Personal Loan लेना है तो आप बिना किस गारंटी के रूप में कुछ रखे लोन ले सकते हैं। तीन, पेपरलेस डॉक्यूमेंटेशन। Personal Loan के अलावा सभी लोन्स में बहुत सारा पेपर वर्क करना पड़ता है। Personal Loan ये काम कुछ कम हो जाता है। इसके साथ ही अगर आप पेशेंस के जरिए Personal Loan लेते हैं तो ये काम और भी आसान हो जाता है। पेशेंस पर आप एक बार में ही ऑनलाइन लोन ऐप पर डॉक्यूमेंटेशन कर सकते हैं। इसके लिए आपको निम्नलिखित डॉक्यूमेंट्स चाहिए: ID proof, address proof, income proof, photograph. इन चार चीज़ों के अलावा आपको किसी भी और कागज़ की ज़रूरत नहीं है पेशेंस के जरिए लोन अप्रूवल के लिए। चार, कम ब्याज दर और सुविधा अनुसार लोन चुकाने की अवधि। आमतौर पर Personal Loan आसानी से मिल जाता है, इसलिए इसकी ब्याज दरें कई सारे बैंक और फाइनेंस कंपनीज बढ़ाकर वसूलती है, लेकिन पेशेंस पर Personal Loan में आपको कम ब्याज दर चुकानी होती है, जिसके कारण यह सरल है और आपको इसका अधिकतम लाभ मिलता है। क्योंकि आप लोन चुकाने की अवधि अपने अनुसार चुन सकते हैं तो उसी अनुसार आपके लोन की ब्याज दरें भी बढ़ती या घटती रहती हैं। Personal Loan सबसे बेहतर विकल्प है उन लोगों के लिए जो शॉर्ट टर्म के लिए लोन लेना चाह रहे हैं। पाँच, जल्द अप्रूवल। पेशेंस आपकी ज़रूरतों को समझता है, इसलिए पेशेंस से आप कम से कम डॉक्यूमेंटेशन करके कुछ ही दिनों में लोन पा सकते हैं। इसमें अधिकतम दो से पाँच दिन का समय लगता है और लोन की रकम सीधा आपके खाते में आ जाती है। उस बैंक अकाउंट से आपका एमई भी कटता है।